चैप्टर नमबर 13 सर्फेस एरिया और वोल्यूम के फोर्विला लिखवाये थे वीडियो अगर देखा होगा ठीके आप लोगोंने चैप्टर 13 का तो सबसे पहले लेच्चर में मैंने आपको सारे फोर्विला लिखवाये है ठीके देन सर्फेस एरिया कहां से स्टार्ट किया था हमने सर्फेस एरिया ओफा क्यूब वहां से स्टार्ट किया था ठीके देन सर्फेस एरिया में क्यूब के दो पाट आते हैं तो टोटल सर्फेस एरिया इन डिसरा लेटरल सर्फेस एरिया Total surface area of a cube is 6L square Where L is the length of the cube And lateral surface area is 4L square Done? ठीके? वैसे ही total surface area of a cuboid What is the difference between a cube and a cuboid? यह जो है ना इसे हम cuboid बोलेंगे इसे हम क्या बोलेंगे? Cuboid जिसकी length, breadth and height अलग अलग हो या तो कोई 2 एक ठेसी हो और तीसरी अलग हो length, breadth और height तीन measurement मेंसे कोई 2 measurement same हो और तीसरा अलग हो तो इसे हम क्या बोलेंगे? Cuboid बोलेंगे जबकि cube में 3 के 3 सेव होंगे ठीके? Cube की देखो यहाँ पर यह cuboid की 6 sides बन रही है यह अउपर की side 3, मीचे की side 4 यह वाली side 5 और यह पीछे वाली side 6 वैसे ही cube में भी 6 side होगी सारी की सारी 6 side अगर square है इसकी side देखो rectangle shape में है? है की नहीं? इसकी सारी sides आप देखो सारी केसी है? rectangle shape में है ठीके? जबकि cube में क्या होता है? सारी की सारी जो 6 side होती है वो सभी केसी होती है? square इसलिए उसका length brent and high सब कुछ च्या होता है? clear? ठीके? now total surface area over q boy क्या लिखाता होने formula? 2 into lb plus bh plus h yes or no? ठीके? total surface area मैं से लिखने सोट है total surface area over q क्या लिखाता हमे? 6 L square with lateral surface area over q 4 L square ठीके? pin total surface area over q boy क्या लिखाता? 2 into lb plus bh plus h what is the difference between total surface area and lateral surface area? total surface area मतलब कि all these 6 sides का area आचाएगा and lateral surface area में हम top और bottom निकाल देंगे आजो पाजो की 4 side का area लेंगे जिसे हम क्या बोलेंगे? lateral surface area top side और bottom side वो दोनों क्या होगी? निकल जाएगा ठीके? वैसे ही lateral surface area of q boy lateral surface area of q boy क्या लिखाता हम प्रेक? 2H into L प्लस B 2H into L प्लस B ठीके? उसके बाद कौन सा शेही पाता है? cube and cuboid हो गया उसके बाद सेही पाता है cylinder उसमें भी दो होंगे total surface area of cylinder क्या आएगा? पर्विला याच्कर हो क्या लिखा है था मैंने? 2πi R into R plus H 2πi R into R plus H now lateral surface area of cylinder is equal to 2πi R 8 होगा? ठीके? सिरेंडर के बाद कौन सा शेही पाता है? कौन? ठीके? उसमें भी आएगा उसमें हम lateral surface area लिखेंगे या तो curve surface area लिखेंगे बोथ हार से ठीके? जैसे देखो यहाँ फे cylinder में भी lateral surface area लिखा हो या तो curve surface area लिखा हो बोथ हार से ठीके? वैसे ही कौन में आएगा कौन आपने लिखा है या? यसे ठीक का होगा है या? यह क्या है? ठीके? आप पूरे कौन का area लेते हो? बदल आपके उपर का यह काउट पाट और नीचे का यह circle सब कुछ आप काउट करों तो हो आएगा total surface area बद आप नीचे के circle का area काउट डा करों और उपर का only काउट पाट का area लो हो तो हो क्या आएगा? curved surface area तो वाट इस the curved surface area ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ curved surface area और वी कैसे lateral surface area तो ओ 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 डिन्टो एगा? कौन के बाद फिर हमने कौन सा शीट लिया था सर्फिस एरिया ओफ स्फियर सर्फियर लिया था हमें और हमी स्फियर लिया था स्फियर मतलब कि आप सो फ्रिकेट का बोल लेते हो ना उसी हम क्या बोलेगे स्फियर बने के बोले का बोल यह था हमास्टेट बेखा वो सभी क्या है स्फियर है थीके तो स्फियर का ओनली सर्फिस एरिया ही लेंगे क्योंकि उसमें काउड़ सर्फिस एरिया या तो तुर्दा सर्फिस एरिया वैसे पार्ट्स नहीं होती ठीक है, एक ही होता है, सिर्फ सर्फेस हे दिया उपर का पूरा, ठीक है, तो सर्फेस हे दिया, ओ, स्वियर, इतना आएगा, फोर पायार स्वियर, चलो, स्वियर का फोर पायार स्वियर हे, तो हेमी स्वियर का क्या होगा, हेमी स्वियर मतलब स्वियर का आधा, स्वियर को बिलिकुल बीच में से कट कर दो, अपके फ्रिकेट के बोल को आप एक डम बीच में से कट कर दो, जो दो पार्स बनते हैं न, उ तो वो हेमिस्फियर का उठको आप नीचे का जो गोलाकार होता है। उसे हम बोलेंगे कर्व्डे सर्फेस एरिया। तो अज़र इसका टोल हाफ कर रहे हैं। तो एरिया भी इसका हाफ हो जाएगा। तो तो डोदिए हमिस्फियर का एरिया भी इसकी हमिस्फियर होता हमिस्फियर दा कर रहे हैं। मिल्दो रिकेत के बोल कॉब्ड बीच में से कट करो तो आध्रा गोला बायो पर काट भी लएगा। प्लस उपर का जो राउंड स्रीर होता है तो तो चैंगे उसे हम hो जाएगे तो क्या आज journals मतलब ए शर्टल आएगा सद्बका एरिया क्या होता है पार, स्वेर तो यह ढू पार्ण। तो यह एक और स्वेर इंच शेयर कर दो तो क्या हो जाएगा ? प्री बाइब स्वेड ठीके यह हो दो है सब्के सेरिया उसके बाद आएगा वॉल्यूम पट वॉल्यूम का हम बाद में लिख लेंगे पहले सब्फे सेरिया के पुर्स्चेंस काउंट करते हैं ठीके जैसे यह सब्फे सेरिया के फॉल्यूम सारा लिखिये वैसे बाद में आपको वल्यूम के लिखवा देगे ओल्रेडी आप सब्के पास लिखे है यह यह तो से फृवीजन है दनेवर्यंज कि मिलाश कॉर्यूम चलो exercise 13.1 अब कौन से चेप्टर में कौन कौन सा पार्ट आपके syllabus में है कौन सा कट हो चुका है वो सब कुछ मैंने आपको पहले टिक करवा दिया है ठीक है आपने सारे चेप्टर के वीडियोस देखे होंगे तो सारे चेप्टर का जो पहला पहला वीडियो है न वो फर्स्ट वीडियो में मैंने हर एक चेप्टर के आपको सिले बस diameter साट में जब करती हूँ तब पहले उसका syllabus में आपको टिक करवाती हूँ वीडियोस अगर देखे हो तो और वीडियोस संब ने देखे होंगे अगर वीडियो देखे हो तो किसी हो ठीक है चल तो एक्जाम्पल 1 & 2 हमारे सिले बस में है ठीक है फिर एक्सरसाइस 13.1 के पहले 5 क्वेश्चन सिले बस में है 6 7 & 8 कैंसल हो ठीक है तो पहले 5 में किसी को कहीं पर डाउट है पहले 5 क्वेश्चन से एक्सरसाइस 13.1 के उसमें से कहीं पर डाउट हो तो हम स्वोल करेंगे 1 2 3 4 5 all the questions are in doubt right because videos तो देखे ही नहीं ये chapter के तो कहां से soul होगे है ना एक एक question एक भी question मैंने सोड़ा नहीं है सारे question का solution करवाया मैंने नीचे लिखा होता है पेटा वीडियो में नीचे नाम लिखा होता है subject का chapter number उसका part 1 है part 2 है कभी देखा हो ना तो पता चलेगा एक भी subject पे अगर हमने कभी भी video नहीं देखे है तो पता कैसे चलेगा पेटा चलो exercise 13.1 question number 1 a plastic box 1.5 meter long 1.25 meter wide and 65 meter deep ठीक है long, wide and deep मतलब कि हमें length, breadth and height भी है और किनों की value अलग-अलग है तो उसके उपर से हमें पता चलता है कि ये box कौन से shape का है cuboid shape का कैसे shape का है cuboid now, it is opened at the top उपर का part क्या है खुला है मतलब कि हमें उपर का part count करना नहीं है ठीक है ignoring the thickness of the plastic sheet determine the area of the sheet required for making the box ठीक है पूरा box बनाने के लिए कितना plastic sheet required होगा ठीक है तो यहाँ पे देखो box में पहले ही बोला है कि उपर का part क्या है top part is not there ठीक है उपर का part उन लोगों ने cut कर दिया है मतलब कि आजू बाजू की चार side और bottom मतलब कि total five sides होगी yes or no box की आजू बाजू की चार और नीचे की है तो total five sides होगी उपर का नहीं होगा तो आजू बाजू की चार side के लिए तो हमारे पास formula है कौन सा lateral surface area of cuboid yes or no ठीक है तो आजू बाजू की चार side का area हमें मिल जाएगा lateral surface area से और नीचे का जो bottom part है वो केशे shape का होगा rectangular shape का होगा then area of the rectangle is length into breadth yes or no ठीक है तो जो lateral surface area था उससे हमें आजू बाजू की चार side मिलेगी और फिर base का हम क्या कर देंगे उसमें add कर देंगे तो पाचो side का area हमें total मिल जाएगा yes or no ठीक है तो वो 5 side का जो area होगा that is the area of required shape clear यह जो हमारा first है वो area of shape required is equal to lateral surface area of you know it plus area of base base मतलब की जो नीचे का rectacle part बनता है वो ठीक है what is the lateral surface area of you boy 2x into L plus B plus area of base L into B ठीक है हमारे पास length, breadth and height की value है deep मतलब की वो height ठीक है wide है मतलब की वो breadth and long है मतलब की वो length length कितनी है 1.5 2 multiply by H कितना डीक है वो 65 cm 65 cm उसे मीटर में convert करूँ देखो हमें length and breadth दोनों मीटर में दी है इसलिए हमें height को भी मीटर में convert करना पड़ेगा तो 65 cm को मीटर में convert करूँ तो 0.65 0.65 0.65 into L is 1.5 and D is 1.25 1.5 1.25 इसलिए है अब इसलिए करो 2 multiply by 0.65 तो 2 5s are 10 2 6s are 12 plus 1 13 यहां से 2 multiply by 0 बतलब 0 बतलब 1 आया प्रेदिए 1.13 into 1.5 plus 1.25 बतलब 2.75 plus 1.5 multiply by 1.25 तो 1.25 multiply by 15 15 5s are 75 15 2s are 14 plus 1 37 15 1s are 15 plus 1 plus 3 18 1875 अब यहां पर 1 digit के बाद point है यहां पर 2 digit के बाद point है मतब कि यहां पर 2 plus 1 यहां पर मतब कि तोटल 3 digits के बाद point आएगा here 1.875 now in the number multiplication 1.3 and 275 multiply by 13 3575 2 digit यहां पर यहां पर 0 निकाल दे तो 1 digit मतलब कि तोटल 3 digits के बाद point 3.575 plus यहां पर जो 5 है 1.875 5 plus 5 10 1 plus 7 8 8 plus 7 50 1 plus 5 6 6 plus 8 14 3 plus 1 4 4 plus 1 5 5.450 meter square की length rate and height सभी meter में है that means की तोटल इतने एरिया की कास्तिकी श्रीट की sheet हमें required to make these books clear? Now, second question क्या है, the cost of sheet for it, if a sheet measuring 1 meter square cost to rupees, 20 1 meter square का cost कितना है, 20 rupees, तो हमारे पास कोटा कितना meter square है, 5.45, ठीक है तो cost कितना आएगा, 1 meter square का 20 है, तो इतने meter square का क्या करेंगे है, हम multiply करेंगे, करेंगे, ठीक है Now, 2, 5, 0, 10, 2, 4, 0, 8, plus 1, 9, and 2, 5, 0, 10, ठीक है, यहां से एक digit विकाल दे, तो यहां पे दो digit के बाद के है, पहले तो यह वाला 0 लगेगा, रूपीज 1, 0, 9 बहीं, यहां मี दो, रजकी है, यहां भूप्ग के म lets का 20 यहां में पैल यहां लगेगा, यहां में जहां मूदे accomplish यहां में दो dessांग मания citrus झाल झाल चलो Question number 2 The length, break and height of a room are 5 meter, 4 meter and 3 meter respectively Quantum most of white portion of the holes of the room and the ceiling at the rate of rupees 7.50 per meter square देखो यह question में कियां वे सेवी आप जहां पे बेठे हो पर रूम समझें ठीके? चाल, डिवाल, और छट को हमें paint करना यह room केसे shape का होगा? cubo regime का होगा? क्योंकि length, break and height same नहीं होगा लगलब होगा that is that this room is in the shape of cubo ठीके? हमें white post करना है मतलब कि अभी आप देख रहे हो जैसे white color लगा है वैसे ही लगाना पे तो यह four sign sense के लिए क्या आएगा same इसमें किया था वैसे ही इसमें box में क्या था? top निकल गया था? bottom post find करने से पहले हमारे पास area तो होना चाहिए न तो हम इसका post find कर सकते है ठीके? तो पहले हम क्या करेंगे? area to white wash मतलब कि white wash कहने के लिए कितना area लगेगा? तो हम क्या करेंगे? lateral surface area of cuboy plus area of ceiling ठीके? lateral surface area मतलब क्या आएगा? चाहर दिवा जो चाहर दिवार होगी बोले तो the surface area and a ceiling ठीके? अजिए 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 area to white wash is equal to area of 4 volts अजिए उसे हम क्या लिए के? lateral surface area of cuboy ठीके? area of 4 volts वो क्या होगा? lateral surface area of cuboy plus area of ceiling ceiling कौन से shape में होता है? rectangle shape में ठीके? area of rectangle ठीके? ठीके? lateral surface area of cuboy is 2H into L plus B plus area of ceiling मतब rectangle क्या होगा? length into breadth ठीके? 2 multiply bar H room की height कितनी है? length, breadth and height 5, 4 and 3 respectively height is C length is 5 breadth is 4 plus length is 5 multiply by breadth is 4 2 3s are 6 into 5 plus 4 9 plus 5 4s are 20 9 6s are 50 4 plus 20 is equal to 74 meter square total इतना area white post करना है अब इसका हमें क्या point करना है? coast तो first क्या दिया है? रूपी 7.50 per meter square ठीके? तो 1 meter square का 7.50 तो इतने meter square का हुटना करेंगे क्या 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 इतने क्या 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 75 75 35 77 49 352 5 4s 20 7 4s 28 30 5 55 0 5 5 5 5 0 प्लास यह 0 लगे था उर्दो डी जेट के बार point कितना आया cost? रूपीज 555 5 5 6 6 6 6 8 9 9 10 11 11 12 12 13 13 14 15 The floor of our rectangular hole has a perimeter 250 meter एक rectangular hole मतब की एक class देखंगो इसका floor rectangular सेहकँ होगा ठिके उसका हमें perimeter कितना दिया है 250 meter rectangle का perimeter क्या होता है 2 into L plus B Yes or No perimeter of a rectangle is 2 into L plus B है ठिके वो हमें कितना दिया है 250 meter If the cost of painting the 4 walls at the rate of Rs. 10 per meter square is Rs. 15,000, then find the height of the hole. ठीके, हमें rectangle base है, उसका पेरिफीटर हमें दिया है. फिर क्या बुलाएं, hole ही जो चार दिवाल होती है, उसे paint करने का cost कितना है? 15,000. Total cost कितना दिया है, देखो, question में? 15,000. 1 meter square के 10 rupees के हिसाग से, total cost कितना हो रहा है? 15,000. तो उसके उपर से पहले हम क्या करेंगे? 4 walls का area fight करेंगे. कैसे करते हैं, देखो. पहले हम फाइंड करेंगे area of 4 walls. उसके लिए हमें दिया है, कि 10 rupees में, बोलो, 1 meter square को paint करने के लिए. बोलो, कितने rupees लेते हैं? 10 rupees, ठीकिए? बेसे कितने rupees total हुआ है? 15,000. उसमें बोलो, कितने meter square paint करेंगे? चलगे. तो 10 rupees में बोलो, 1 meter square paint करते हैं, तो total 15,000 में कितने meter square करेंगे? Cross multiplication करेंगे हम. तो 50,000 के साथ क्या multiply होगा? 1. तो 10 कहांपे आजाएगा? नीचे, 00 pencil. तो 1500 multiply by 1 मतब कि 1500 meter square. तो area of four was क्या मिला हमे? 1500 meter square. अब हम किसी भी cuboid में. पूरा hole के से shape का होगा? Cuboid shape का. उसमें आजुबाजो की सिर्फ four side count current. तेट मिन्स की वो क्या होगा? लेटरल सकते से रिया होगा? मैंने आपको पहले भी बोला है, अगर किसी भी cuboid में से आप top और bow town निकाल दो, सिर्फ आजुबाजो की चार side count करो, तो तो क्या होगा? लेटरल सक्षिस एरिया. यहाँए, लेटरल सक्षिस एरिया of cube. ठीकिये? हमें find करना है, I define करना है. ठीकिये? कितना दिया है, 2 into L plus B. वो कितना दिया है, parameter of the floor is 250 meter. ठीकिये? अभी इसे as it is रखो. ठीकिये? अब हमें find करना है, इसकी लिए हम देखें के, कि एरिया of 4 walls, वो क्या होगा? लेटरल सर्फेस एरिया of cube. इसका फोर्मिला क्या है? 2 A sin to L plus B. अब एरिया 4 walls हमें कितना मिला? 1500. तो उसकी चर्टे पे जटे पे हम कर लिखेंगे 1500. इसी इक्वाल तो. यहाँपे आपको दिखेंगा? 2 into L plus B is equal to 250. वो ही हमारे पास है. देखो यहाँदे. 2 into L plus B. H को हमें सिक्वाल रहेंगे. इसे में H को side-mail उसो क्या बचता है? 2 into L plus B. और 2 into L plus B हमारे पास कितना है? 250. तो उसकी चर्टे पे में क्या लिख रही हूँँ? 250. अब मुझे H मतलब की हाइड तो whole हमें पुचार. वो चार्टे 250 इससे डाएगा तो डैनमी लेटर में? 1500 divided by 250. 00, cancel. 150 को 25 से डिवाइड करवा तो 6. तो हाइड की हमें इतना मिलना? 6 मेटर. यह सब कुछ अब मेटर स्पेर में मेटर में दिया है. इसलिए हाइड का यूनिट भी क्या मिलेगा? मेटर. क्लियर? आ गया समझ में? लिख लिख. लिख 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 लिख.